कि नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त अतुल आप सभी का लच्छ सफलता की चौकट की आउनलाइन प्लेटफार्म पर तहे दिल से स्वागत करता हूं दोस्तों आज मैं पर्यावरण का एक नया टापिक लेकर करके आपके सामने उपस्तित हुआ हूँ यह टापिक TET, CET, ECS आदि परिच्छाओं के लिए पर्याप्त रूप से उप्योगी है तो जो भी आपके दोस्त इंसारी परिच्छाओं के त्यारी कर रहे हैं उन लोगों जो भारत की नहीं है फिर भी एक्जाम की द्रश्ट से महत्पून चलिए प्रारम करते हैं इन प्रजातियों में सबसे पहला नाम आता है आर्गिट का आर्गिट एक प्रकार का पौधा होता है जो सुंदर वा छोटे फूल देने के लिए दुनिया भर में जाने जाता है इ इसी कारण इसे नेक्ड में आर्गिट के नाम से जाना जाता है यही विलेच्छंता ही इस पुस्प को बहुत ज़्यदा पौपलर बनाती है यह प्राय भूमी अत्वा दूसरे प्रच्छों पर आस्रेग्राण पर सब उपते हैं या कुकुर मुत्य के समान मृत भोजी जी नार्थिष्ट के बाद यह पस्चमी घाट के आसपास के छित्रों में भी पाय जाता है दूसरे नंबर पर लेकिन भारत में मुक्रूप्स यह नार्थिष्ट में पाय जाता है पोर्ट को देखकर कि आप इस बात कब पता लगा सकते हैं काजी रंगा निशनल और्किट पा पाड़ी उसके बारें बात करेंगे कीट भच्ची पादप ऐसे पादप जो कीटों को खाते हैं क्यों खाते हैं कीटों को उसका करण यह होता है कि ऐसे पोधे ऐसे स्थानों पर पनकते हैं जहां पर नाइट्रोजन का अभाव होता है जब नाइट्रोजन का अभाव होगा आप मुद्र्जय की आपूर्थी करने के लिए , वे क्या करते है इन कीटों को बच्छन करते हैं और बच्छन करके उनसे नाइट्रोजन की आपूर्थी कर लेते हैं इन पॉद्धों को निमन नाम दिए गया है जैसे पिछरप्लांट है border wart है, Drosera Utricularia और venus plight है इन में से जो Picher Plaint के भी दुभब होते है Nepenthes और Sarcenia इन में से Nepenthes जदा popular है उसके चित्र है यहाँ पर भीएगा है Nepenthes के यह Nepenthes है हिंदी में से घट-Panattan कहा जाता है यानि घडे की तरह का होता है और इसके ओपर ढकन की तरह होता है कीड़ा अंदर आएगा ढकन बंद हो जाएगा कीड़े से नाइट्रोजन का उस्वशन कर लिया जाएगा बात में कीड़ों को बाहर गिरा दिया जाएगा तो इस तरह के पौधे भारत में याद रखेंगे आप लोग मेघाले राजमे की पाया जाता है भारत के मेघाले ये यलो कलर से दिखाए दे रहा हमेघाले यहाँ पर पाया जाता है घटपाड़ी पौधा या आपके एकजाम के देश्ट से मात पौधा बाकि जो अन्य पौधे हैं उनके भी चित्रह हम देख लेते हैं यह है आपका bladder word, इस bladder word पौधे के नीचे यहाँ पर आप जाएंगे, तो यहाँ पर एक जाल मुमा समद्चना इस पकार से दिखाई देगी, इसके बाद यहाँ पर drosera है, इसे मक्खा जाली कहा जाता है, तो drosera यह सुगंधित इसमें द्रभ पा जाता है, भरा हुआ दिखा कहा जाता है, और यह खुबश्रत दिखने वाला पाउधा, दोनों तरब से यह धकन जैसे बंद कर लेता है, तादी की तरह बजा देता है, और इस तरह से कीडों को अपने जाल में फसा लेता है, तो यह कुछ कीट बच्ची पादब हैं, जो भारत में हलांके यह नहीं पा यह रोप में रेंडियर नामक प्रजाति का एक हिरन पाजाता है, यह भी रेंडियर है, तो जैसे जलवाईविक दसाओं में रेंडियर यह रोप में पाजाता है, वैसे ही जलवाईविक दसाओं में भारत के जम्मु कस्मीर में पाए जाने माला एक हिरन होता है, इसे आंगुल हिरन के नाम से जाना जाता है आप देख सकते हैं इसी प्रजाति के यह भी हिरन है जैसा बाइग्राउंड बर फीला यहां पर है वैसा बाइग्राउंड यहां पर भी है तो यह दोनों एक ही प्रजातिया है लेकिन अलग अलग छेत्रों पाई जाती है आंगुल हिर में और डिडेल से प्उझरान करेंगे। 14 नमबर पर हम जंगली गधा की बात करेंगे , ये भारत के कछ केख रन का इस्थानिक प्राडी है .सर्फ कछ के रन में पाए जाता है , ये गुज्रात में उड़्क aggregation तो कच्छकरन यह आपका लोकेशन है इसी इस्थान पर पाए जाने वाला यह जंगली गदा है आपको ध्यान रखना है यह अंता बच्छन जी आपने देखा होगा गुजरात टूरिज्म के जब ब्रांड अबेजडर थे तब इन्होंने इस तरह से कुछ चित्र दिये हुए थे तो यह गुजरात टूरिज्म को प्रमोट कर रहे हैं अगला प्राड़ी हिमालेन ताहर हिमालेन ताहर को जानने से पहले आप ये जान लीजिए कि ताहर एक प्रकार का बकरा होता है इस तरह की ताहर की तीन प्रजातिय दुनिया में पाई जाती है हिमालेन ताहर, आरब ताहर तथा नील गिरी ताहर इन में से दो प्रजाती हमने आपर बताई हुए आपको ये हिमाले नताहर है और ये निल गिरी नताहर है पेसिक सी बात समझ लिए कि हिमाले में ठंडी जादा होती है इसलिए इस बकरे के बाल बड़े होते हैं जबकि निल गिरी में ठंडी कम होती है ये जुनेस के बाल छोटे हैं तो हिमालयम तहर, हिमालय में पाय जाता है ठीक है लेकिन यहाँ सबसें थोड़ा सा बन सकते हैं नेल गिरी तहर से दचण भारत की नेल गिरी जाथा अन्न्यम अलाई पाड़ी हो पाय जाता है नेलगरी आप जानते हैं पश्मी घाट में परबत है वहाँ पर यह पाय जाएगा इसलिए इसका नाम नेलगरी ताहर रखा जाएगा याद रखें नेलगरी ताहर जो है तमिल नाटुराज का राजकीर पसू है एक सिंग वाला गैडा वन हांड राइनोस्रॉस याद रखें दुनिया में समानता दो सिंग वाला गैडा पाय जाता है यह दो सिंग है इसके एक सिंग यह है एक सिंग यह है अफ्रीका में मुख रूप से पाय जाता है लेकिन यात रहें कि एक सिंग वाले गैड़े के गरबात आए जैसे यह है एक सिंग इसके सिर तो यह दुनिया में सिर्फ एक जगह पर पाय जाता है और वो इस्थान है भारत का असा ACI सेर के अलावा तुनिया में मुख रूप से दो प्लकार के सेर पाय जाते है यानि ACI सेर भी पाय जाता है और एक अफ्रीकन सेर भी पाय जाता है चित्र देख सकते हैं अफ्रीकन सेर है और ये ACI सेर है, ये अफ्रीकन लाइन है, अफ्रीकन लाइन जो था पूरे इस ग्रे वाले कलर में फैला हुआ था एक समय था, पूरे दुनिया में यहां तक फैला हुआ था, लेकिन अब उसकी प्रजातियों में लगातार कमी हुई है, और जितना करेंट इसका रेंज है, व लेकिन अगर हम ASEATIC LINE की बात करें, तो ASEATIC LINE में कहीं पर भी लाइन नहीं पा जाता है, सिर्फ और सिर्फ एक ही जगर पर पा जाता है, वो है भारत का गुजरात, गुजरात की पहाड़ी जिसका नाम है गिर पहाड़ी, तो गिर पहाड़ी ग्रीन पलस दिखाई गई है यहाँ पर इस सिर्फ पाय जाता ASEATIC LINE, गुजरात LINE, IPL की टीम है, इससे आप करेक्ट कर सकते हैं, तो आपको पताया गया है कि गिर फॉरस्ट जो नेशनल पार्क है, यहाँ पर नेशनल पार्क बना दिये गया है, तो गिर फॉरस्ट नेशनल पार्क एक मात्र स्थान है जहाँ पर ACI सिर्फ पाय जाता है, याद रखें, वीडियो में ऐसे टापिक जो अलग से आपको इक्स्ट्रा रखे गया है, उन टापिक को मैंने पीले करर से ऐसे कलर किया हुआ है, तो उनको ज्यान रखें, तो चलिए, ACI चीते के बारे में जानते हैं, पैंथर, पैंथर में भी हमारे हां भी पाय जाता था, और अफरीका में भी पाय जाता था, लेकिन इसके आवासी छेत्र और सिकार के उपलगता के कम होने के कारण, इसकी जो ACI वाली प्रिचाति थी, यादि ACI का जो लोकेशन में था, वो समाप्त हो चुगा है, याद रखें, आवासी छेत याद रखें, इसके रहने का जो छेत्र है, वो कम हो गया, और इसकी सिकार जादा जादा इसको नहीं मिल पाया, इसके पेड़ भर निकली, इसी कारण से इसकी समाप्ती हो गई, ध्यान रखें, अभी भी ये इरान वा अफगारिस्तान में कुछ मात्रां पाया जाता है, ए भारत में इस बाउन में इसको लुप्त गोसित कर दिया गया, आपको धान रखना है, चीता भारत से समाप्त हो चुका है, ये चीता जो रखा गया है, पुरानी तस्वीर है भारत की, इसमें चीता को क्यों बान कर रखा गया है, तो याद रखें, इसको सिकार करने के लिए पकड के रख लेते थे कुछ लोग अपने पास इसको ट्रijn करते थे मसभी एिरन को पँपड़ना होता कोई सिकार पकड़ना होता तो इसको साथ में लेकर करके जाये जाता था और ये लेसक सिकार को पकडने में मद़त करता था एक विसेस बात आप ध्यान लगेंगे कि चीता पहँचाने के कैसे तो चीता के आखे में किस तरह से ये काला निशान पाई जाता है तो ये अफ्रिकन चीता है ये ACI चीता है ACI चीता मैंने आपको बता है कि भारत से समान्थ हो चुगा है और यह सिर्फ कहां पर पाय जाता है यह देखी इरान के आसपास के कुछ छेत्रों में इसकी location है लेकिन अफ्रीकन जो चीता है वो अफ्रीकन चीता अफ्रीका में इंडिन छेत्रों में पाय जाता है चीता से मिलता जुलता है एक अन्य प्रांडी भी होता है लिपर्ड जिसे हम तेंदुवा कहते हैं तेंदुवा में चीते में यही इंतर होता है कि तेंदुवा का थोड़ा साइज छोटा होता है और उसके चीते के आँख में इस तरह से धारी बनी होती है एक दूसरा प्रांडी हुता है जगवार, जो इधर नहीं पाजाता है, हाला कि अमेरिका के तुरह आ जाता है, तो जगवार भी मेलता जूटा है, प्रांडी हुता है, इनके धब्बों से हम इनकी पहंचान कर सकते हैं, जगवार जो दब्बा होता है पांकि लेपड की चीटा की पैचान हमने आपको बताई तो यात रखें अफरीका में जो चीटा पर्याप्त मातरम पाया था बहात में समाब्त हो गई है हाला कि भारस सरकार अफरीका से चीता मागा करके भारत में उसका ग्रोथ करने के लिए सोच रही है अबھی ये सकसेज नहीं हुआ है प्लान क्योंकि जो जलवायविक डसाएं हैं वो अफरीका की भारत की उनमें काफी अंतर है इसलिए अफ्रीकन चीताभात में सर्वाइब कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा इस बात को लेकर के भी मतभेद चलना है एक अगला प्राणी है Great Indian Bustard Great Indian Bustard की सरवाधिक संख्या है भारत में, राजिस्तान में पाई जाती है और राजिस्तान सरकार इसको गोडावन नाम देती है और गोडावन नाम से इसको अपना राज पच्ची गोसित किया गया है इसकी समस्य यह है कि इसका साइज ऐसा है, काफी बड़ा होता है आकार ज़्यादा बड़ा आकार होने की बज़ेसे लोग इसका सिकार करते हैं सिकार करके इसको समाप्त करना हैं इसी करण से red data book में इसे गंभीर रूप से संकट critically endangered की स्रेणी में सामिल किया गया है जब सामिल में कर दिया जाएगा स्रेणी में तो राजिस्थान में ज़्यादा मात्रम पाय जाता है इसलिए यहाँ पर एक नेशनल पार्क है Desert National Park राश्टी मरूद्धानिम्दी में कहा जाता है यहाँ पर इसको क्या कर जाता है बहु ज़्यादा protection दिया जाता है और इसी कारण से इस नेशनल पार्क को बिजर्ट निशनल पार्क को कोडावन की सरण इस थली के नाम से जाना जाता है याद रखें जो बस्टर्ड होता है बस्टर्ड नमक पच्छी होता है ये भारत में इसकी चार प्रजातियां पाई जाती है All the four species of बस्टर्ड इन इंडिया कौन कौन सी है इक पहला जो सब ज़्यादा पॉपलर है Great Indian Bustard है इसके बाद Maik Quinz Bustard है इसके बाद Lesser Florican Bustard है और इसके बाद Bengal Florican तो हालांगि तीन जो बस्टर्ड है आप लिए महाथफोन नहीं है इन में से Great Indian Bustard काफी चर्चा में रहता है उसकी location देख लेते हैं यह Great Indian Bustard की जो green color से या yellow color से दिखाई गई है यह उसकी पुरानी location है इस इतने छेत्र पर पहले फैला हुआ था हलांकि अब यह इतना छेत्र में इसका सिकार के कारण समाप्त हो गया है और जो red dot बने हुए है यह इसकी present location सो कर रहा है और इन जगों पर आज पाए जाता है इन जगों में आप सरबादिक देखा राजिस्तान में सब जादा पाए जाता है इसके बाद यह महाराष्ट के आस यह आपने जाना हलांकि दुनिया में कई प्रकार का बस्टर्ड पाए जाता है इसका scientific name है बस्टर्ड का वो ld-ortis से start होता है तो ld-ortis के देखिए आप देख रहा है यहाँ पर Arab में पाए जाता है इसके बाद यह कोरी बस्टर्ड है यहाँ पर पाए जाता है यह उसका च इन में से इसमें भी भारत में इसकी चार प्रजाती मैं आपको बताएं 2020 की state of India's birds report में इनके बारे में खुलासा किया गया है खुलासा यह है कि the decline is observed due to historical hunting and widespread habitat loss मैं आपको पहले ही बताया था कि एतिहार से काल से इनकी इनका जो है सिकार किया जा रहा है बड़े पाइमाने प इनको जो habitat है आवास है उसमें लगातार कमी हो रही छती हो रही है एक और कारण है with their slow growth इनकी जो सरीर की ब्रद्य होती बहुत धीमी धीमी होती है and reproduction और यह जो reproduction है वो भी काफी देर से करते हैं यह चार कारण है बताये गए हैं इन चार कारणों की वज़े से यह लगातार घटे चले जा रहा है और आपने देखा कि पिछले 50 सालों में इनकी 90 प्रिस्त जवापादी है वो समात हो चुकी है एक अगला प्राणी घडियाल है घडियाल मुख रूप से मचली खाने वाले मगर मच्चकेक पर जाती हो दो प्रसनियां पर आपको मिलेंगे मचली खाने नहीं पहुँचाता है चितर में आप देख सकते हैं औभारत का स्थानिक प्राणी है ये इस सुर्फ बारत में पाजाता है घडियाल के अलावा को फूचे कहां पर पाजाता है मुझ तब्स के लावा कुछ घडियाल सोन, घंडग कूलिया और भागरामगां बी पाज जात अक्सर confusion बच्चों को होता है घडियाल में एलिगेटर में और क्रोकोडाइल में थोड़ा सा अपने जानकारी के लिए इन अंतर को हम सपष्ट कर देते हैं घडियाल का जो मुं होता है तोथन जो उसका होता है वो आई की तरह आपको दिखाए दे रहा है अब इन दोनों के बारे में घडियाल के बारे में आपको जानकारी पहले ही थी अब क्रोकोडाइल एलिगेटर के बारे में समझ लेते हैं इनका distribution समझते हैं, याद रखें, alligator जो होता है, वो mostly found in North America and China, ये alligator का चित्र है, alligator मुख रूप से अमेरिका और चाइना में ही पाया जाता है, जब कि जो crocodile होता है, ये पूरे दुनिया में पाया जाता है, दूसरी महत पूर बात इसकी यादत को ले करके है, कि जो crocodile होता है, वो जो लोग होते है, alligator, less aggressive, attack and provoked, जब हम इको पहसान करते हैं, तभी हमारे उपर आक्रमण कर सकते हैं, जनरली हमारे उपर आक्रमण नहीं करते हैं, ये जान और हो खाते हैं, ये गगला प्राडी है, गंगा डॉल्फिन, गंगेटिक डॉल्फिन, ये मचली नहीं बलके एक ज पंधारी जीव होता है, मुक रूप से गंगा नदी में, साथ ही चंबल, घागरा, गंडग, सौन, कोसी, ब्रमपुत में भी पाई जाती है, सबसे महत्पूनिश टापिक का क्वेश्चन है, पांच उक्टूबर 2009 में इसे राष्टी जली जीव गोसित किया गया है, ये दे प्रदूशन है करने, प्रदूशन जादा होने को जैसे, बांधों करने मार्ण सिकार, बांध बनाए जाने को जैसे, इनके प्रिजनल में बाधा आती है, और इनका सिकार भी बेतर तरी तरीके से किया जाता है, सिकार क्यों किया जाता है, इस बारे में बात करें, तो इस से इनको राष्टपती ने पुरुषकार से सम्मानिक किया है तो आपको ध्यान पना है रविंद्र कुमार सिंहा को डालपिन मायन आप इंडिया के नाम से जाना राता है यह बहुत ही इंपॉर्टन कोश्चा मचली के बारे में और बाते हैं हिस्सा में उत्यों प्रेश के नरौरा बिहार के पटना साहिब में बहुत थोड़े चित्र में पाई जाती है, इसके सनश्र के लिए बिहार के भागर पूर में डाल्फिन अबेरंट भी बनाये गया है, यह एक महत्पूर्ण बात है कि नेत्रहीन होती है, इसके पास आखे न पानी में पता कहती है, जो चायना की यांग जी नधी में, बोटो डालफिन होती है, अमेजन नधी में पाई जाती है, यानि इस गंगा डाल्फिन से प्रशन पूछा जा चुका है तो चलिए ध्यान से इसको देखेगा यह पच्छी मुख रूप से दच्छण ACM पाए जाता है इसकी एक प्रजाती जिसको प्रजाती ही सिर्फ प्राइदी भारत में पाए जाती है और भारत में उत्तरभात में पाए जाती है और दच्छन भारत में भारत में भी आंध्र प्रदेश में मुख रूप से पाए जाती है आंध्र प्रदेश में कई सारे संक्चुरीज हैं वहाँ पर यह केंदिर्थ होत गुरूप में किया जाएगा, तो नंबर एक पर कोलेरू लेक बर्ड सेंक्चुरी, इसे अटापाका बर्ड सेंक्चुरी भी कहा जाता है, नीला पट्टू बर्ड सेंक्चुरी, उपाला पारूट बर्ड सेंक्चुरी, चितरंगुरी बंग बर्ड सेंक्चुरी और पुलिक पच्ची पाइजाता है, एक अन्न पच्ची की कहानी यह हिस्से पर यह निवास करता है, इस जगह से यह migration करता है migration करके देखिए ये इसका पुराना रूट है इस रूट से भारत आता था यहां तक अब भारत में एक स्थान है राजिस्थान का केवला देव घाना पच्छी विहार वहां पर यह आता था सर्दी के मौसम में जब यहां पर सर्दी बहुत ज़्यादा होती थी उसको परदास्त नहीं कर पाता था तो भारत आता था भारत में अपेच्छा क्रत साइबेरिया के अपेच्छा क्रत कम सर्दी होती थी इसलिए यहां पर रहता था यहां पर समय बेतित करने के पश्चात यहां से वापस जाता था लेकिन 2002 में अंतिम बाई से भारत में देखा गया है और 2002 के पश्चात इसने अपना route change कर लिया है अब ये हाला कि इरान जाता है और इरान में ये निवास करता है इरान से फिर वापस चला जाता है और फिर रसिया में पहुंच जाता है इससे प्रिशन पूचा जाता था पहले काफे ज़्यादा कि भारत में साइबेरिया इसारस का निवास स्थान कहां पर है मुकरूप से कहां पर पाया जाता है भारत में तो केवला देवगाना पच्ची विहार में पाया जाता था राजिस्तान के। एक अगला महत्पोन टापिक संगाई हीरन, ब्रो एंटिलर्ट टीयर का है। तो चलिए इसको समझने से पहले हमें इस जील के बारे में जानना पड़ेगा। यहाँ पर मडीपूर है। मडीपूर में इस प्रकार के जील पाया जाता है जैसे लोक्टक जील कहा जाता है। कीचरण, खास, गाद इस तरे के तमाम सारे चीजों से औस साथ मिल करके बने होते हैं तैरते हुए होते इनके नीचे पानी होता है। इन द्यूपों को फंदी के नाम से जाने लाता है इन द्यूप में एक सबसे बड़ा द्यूप है जिससी वजह से उसका करते हुए केबुल लामजाओ हो द्यूप इसको राष्टी उद्दावन गोर्चे het क्योंकि आप जानते है कि प्रपूरे प्रटीय गया है और उसका नाम क्या कर दिगा ओặा है इस प्रश्ण बना करता कि वस्वका एक मात्र तेरता हुए राश्टी उफद्दान कौन सा तो आपको केबुल लामजीज और राश्टी उफद्दान का नाम बताथ संगाई इन मडिपूर का राज की ये जो पसु है इस राज का राज की पसु है मडिपूर का और इसे डांसिंग डियर वही कहा जाता है एक अगला प्राड़ी है सेर जैसी पूछवाला बंदर लाइन टेल्ड मैं कॉक मुख खुरूप से इस्थानिक प्राड़ी है पस्चमी घाट का चित्र बना हुआ है पस्चमी घाट में मुख खुरूप से लाइन टेल्ड मैं कॉक पाय जाता है केवल करनाटर कमिलाड़ों में पाय जाता है यह सदबहर चोड़ी पत्ती वाले बनों में रहते और मनुश्य को संपर्ख से बचते है याद रखें मनुष्यों से थोड़ा सा इस सरमाता है ठीक है और उनसे दूर रहने का प्यास करता है अलाकि मनुस इस से ने सर्माता है यानि मनुस इसका सिकार करता है और इस वज़े से काफी ज़्यादा ये खत्रे में है एक अगला प्राड़ी हिम्तेंदुवा स्नो लेपर्ड है इसनो लेपर्ड मुक्रूप से बिस्तु के अगर हम बात करें तो इन छेत्रों में पाय जाता है इन छेत्रों में आप देख रहे होगे यह भारत है मुक्रूप से चाइना है मंगोलिया है इन छेत्रों में अजाकिस्तान है इन जगों पर पाय जाता है लेकिन हम भारत की बात करते हैं तो भारत में हिमाली जो भी राज्य है वहाँ पर हिम तेंदुव पाय जाएगा क्योंकि जहाँ पर हिम पाय जाएगा वहीं पर हिम तेंदुव पाय जाएगा तो भारत में हिमाली राज्यों में जादा तर हिम पाय जाता है देख लेते हैं, जम्मु कस्मीर, हिमान्चप देश, सिक्किम, उत्राखंट, आदी, राज्यों में यह पाय जाता है, माइनस 40 डिग्री सेंटिकेट टेंपरेचर में भी रह सकता है, हिमान्चप देश का राजकी पस हुआ है, हिमान्चप देश, यहाँ पर उसका राजकी पस गोषित कर दिये गया है, और इसे पहाड़ों का भूट कहा जाता है, लाल पांडा, यह भी सिक्किम, अस्म्व, उत्रियो राज़्यों में पाय जाता है, ये चित्र देख सकते हैं लाल पांडा कहां कहां पर पाय जाता है तो चाइना में पाय जाता है इसकला अभारत के नेपाल अपाल के आसपास अभारत के कुछ राज्यों में पाय जाता है ये अपना अधिकांस बोजन बांस के ब्रच्च से प्राप्त करता है तो आगे चली हम देखते हैं बांसके ब्रच्च के बारे में एक बांसके ब्रच्चों को खा करके अपना पेट भर रहा है यह ध्यान लखना है और लाल पांडा मुख रूप से कहां कहां पर पाजाता है तो भारत के किन राज्यों पाजाता तो यह आपको ध्यान लखना है लाल पांडा के देट्याकार पांडा की नाम से जाना जाता है, देट्याकार पांडा की सबसे मुख विशेस्ता यह है, कि यह इसका जो आवास है, अब हो कम हो चुका है बहुत जादा, यानि अगर हम बात करें, कि चीन में इस जगर पर पूरा जो गरी कलर से बनाया गए, इस लोकेशन पर पाए जाता था इस्टोरिक रेंज फार जाइंट पांडास थी इसका तेदिक सिकार हुआ है और सिकार होने के वज़े से इसकी लोकेशन अब खतम हो गई है और इतने में ही सीमिद रहेगा यह करेंट जाइंट पांडा है यह रेडिकलर सीडियो डाट बने हुए है इस शित् बिलुक्त हो गया है यह भी मिल सकता है तो चाइना में बिलुक्त हो गया या बिलुक्त होने का गार पर है हाला कि इसकी चाइना के अलावा एक अन्य जो लोकेशन है वह कुत्रियमेर का महाध्यूप में भी यह पाय जाता है एक अगला प्रस्न इससे बनता है कि WWF एक संस् के पांडा का पांडा कर लेते हैं इसपांडा की खात्म होने के कारण क्या है यहां जंगलों को विनास किया गया है निं का परॉटाटीव क्रेट काफी धृमा होता है काफी देरिसे होता है परचो अपन arguments से बंबू पर असरविक रहता है और बांस को इतना ज़्यादा खाता है कि एगर 24 गंटे में एरुज देखा जा तो 12 गंटे बांस ही बांस खाता रहता है इतना ज़्यादा बांस खाता है अब बांस के कमी हो गई इसी वज़े से इनका लगतार रास होता चला जा रहा है एक अगली बात करें, तो आपको मैं बता दूँ कि इनके गले में इतना ज़्यादा मजबूत अंग पाए जाते हैं, कि जिस वज़से ये बास जो है इनके गले में फसता नहीं है, अगर आप इनके अलिमूनियम के तस्तरी भी कोई दे दोगे, तो उसको भी खाड़ा लेंगे और उसको भी गले में इनके फसेगी नहीं, इतना ज़्यादा इनका गला मजबूत होता है, तो ये बिसेश बात ध्यान अकना है, कि ये बास पर मुकरूप से अस्रित होते हैं, एक अगला प्राड़ी वज्जर सल्क या पैंगोलिन होता है, ये एक ऐसा प्राड़ी होता है, जो भारत के हिमाले और दच्छल में पाए जाता है, पूँच जो वोती है, इसका काफी मो काला प्राड़ी है, अकीला इस तरह के प्राड़ी जो सल्क भी रखता है, और संधारी भी है, रात्री में सक्री होता है, और अपनी इस तरह से ये जीव जो इसकी है, इस जीव की सल्साहयता से ये दीमाप और चीटी को खाता है, इसके मांस और इसके चमड़े को प्राप् काला हीरन का सीकार करने में सजा सुनाए जा रही है, युश समुदाय जिसके body में Bürद आखी परिवार का सदस्य मानता है और यही कार्ट है कि इसी संगधाय ने इनकी सिकायत की थी और यह आज तक चक्कर लगा रहा है इस तरह से भारत में पाई जाने वाले जितने भी स्थानिक प्राणि ही थे मात्पों उनको हमने खतम कर लिया है हालां कि कुछ बचे हुए जो प्राणि होंगे उनके बारे में हम अगले वीडियो में अत्यन करेंगे इस वीडियो में मैं दो अन्य और प्राणियों के बारे में बताना चाहूंगा भारत से सम्मझन तो नहीं है लेकिन एक चाम में बहुत ज़्यादा चर्चित रहते हैं वह ज़्यादा लटका रहता है रात रिचर जानवर है तिन फ़र लटका रहेगा रात में अपना खाने पीने के इतिजाम करेगा और इस तरह से लटक करके देखिए यह मा अपने बच्चे को लिटाए हुए है और इस तरह से सोता ही रहता है यह इसी बात के लिए जाना जाता है दुनिया करता है, एक अगला प्राणी है कोवाला जिसके बारे में हम अध्यन किछले वीडियो में कर चुके हैं, हलांकि फिर से महत्पून लगा है इसलिए हमने इसको इस टापिक में भी डाल दिया है, कोवाला एक ऐसा प्राणी है जिसे हम कोवाला बेर के नाम से भी जानती हैं, और यह आस्ट्रेलिया में मुख रूप से पाए जाता है, हमने आपको बताया था कि आस्ट्रेलिया में मुख रूप से कौन सब पेड़ पाए जाता है, यहाँ पर यूकलिप्टस पाए जाता है, और यह जो प्राड़ी होता है, यह यूकलिप्टस को ही खा करके अपना जीगन ये देखिए चित्र में यूकलिप्टस का पेड़ है, वहाँ पर सो रहा है, सारे चित्र दिखाई दे रहे हैं, यूकलिप्टस के बारे में बता रहे हैं, तो ये महत्पोप्रस न बन सकता है, कि मुख रूप से ऐसा प्राड़ी बताए, जो यूकलिप्टस के प्लड़ पर आश्रित होता है उसे को खा करके अपना पेट पालता है तो ऐसा प्राड़ी आपका कोवाला है चूंकि यह पेड मुख रूप से अस्ट्रिया में पाया जाता है यह अभी जो लगी हुई थी आग अस्ट्रिया में जंगलों में उसी के दर्दनाग तस्तवीर है तो इस तरह स मज़ित उनको जाला जाला सेर करें ऐसे मज़दार वीडियो के साथ हम हाजिर होते रहेंगे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार